हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हाल ही में खबर बहुत ज़्यादा चर्चा में है और इसमें सुर्खियां इसलिए भी बटोरी क्योंकि इस खबर के पीछे जो प्रमुख प्रभाव होगा इस खबर का, वो सीधे रूप से उपभोक्ताओं पर पड़ेगा। खबर क्या है? अब अमेजॉन जैसी कंपनियां नहीं दे सकेंगी पे लेटर जैसी सुविधाएं, और ये किसने कहा है? आरबीआई ने। जी हाँ, आरबीआई ने अब ये कहा है कि अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या फिर अन्य जो कंपनियां हैं जो पेमेंट wallets का उपयोग करती हैं और पेमेंट्स की सुविधाएं देती हैं, तो आने वाले समय में ऐसा संभावित रूप से हो सकता है कि ऐसी सुविधाओं से या फिर ऐसी सुविधा देने से उनको वंचित किया जाए। तो ऐसा आरबीआई क्यों कह रहा है, खबर से हम देखते हैं क्या कहा है आरबीआई ने। तो non banks not allowed to load credit lines on prepaid wallets cards RBI. तो आरबीआई ने एक सर्कुलर जारी करके ये बात कही है कि जो इम्पैक्ट है ऐसी कंपनियों द्वारा किए गए ऐसे कृत्यों का, वो बहुत ज़्यादा प्रभावित कर रहा है किसको, बैंकिंग सेक्टर को या फिर बड़े बैंकिंग सिस्टम्स जो क्रेडिट कार्ड्स जैसी सुविधाएं जारी करते हैं। ठीक है, ये टॉपिक थोड़ा सा इंटरेस्टिंग इसलिए भी है, इस पर फोकस करना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि एक आम उपभोक्ता अपने दैनिक दिनचर्या में या फिर अपनी जो खरीद है, जो भी उत्पाद वे खरीदते हैं, वे प्रमुख रूप से ऐसी ऑनलाइन वेबसाइट्स का बहुत ज़्यादा उपयोग करते हैं, या फिर आज के समय में जो ऐसी सुविधाएं हैं वो इतनी ज़्यादा बढ़ चुकी हैं कि हर व्यक्ति लगभग लगभग ऐसी सुविधाओं का उपयोग कर रहा है। कोई भी वॉलेट की व्यवस्था हो, कोई फ़ोन पे जैसी बात हो, किसी को आपने पेटीएम कर दिया, किसी को आपने फ़ोन पे कर दिया, तो इसका जो वॉलेट सिस्टम है, मतलब यहाँ पर इस पूरी प्रक्रिया में कई सारी चीज़ें आएंगी, जैसे यूपीआई की बात होगी, लेकिन यहाँ पर बात यूपीआई की नहीं की जा रही, केवल उनके वॉलेट सिस्टम और credit line की बात की जा रही है। तो वॉलेट सिस्टम क्या है, कैसे कार्य करता है, credit line क्या होती है, इन सभी बातों पर हम आज फोकस करेंगे। तो शुरू करते हैं आरबीआई से। तो आरबीआई ने ऐसा कहा है, यानी आरबीआई की एक भूमिका है किस रूप में, बैंकिंग नियामक के रूप में। आप सभी लोग जानते हैं आरबीआई की भूमिका में आपने कई बार इस बात को पढ़ा भी है कि आरबीआई किस तरह से कार्य करता है, क्या-क्या प्रमुख सुविधाएं या फिर कौन-कौन से वे क्षेत्र हैं जहां आरबीआई देखरेख करता है। भारत के अंतर्गत जो भी वित्त प्रणाली या फिर वित्त व्यवस्था संचालित होती है उसके अंतर्गत आरबीआई का एक बहुत बड़ा रोल है। ठीक है, बैंकों का बैंक भी है, यानी बैंकों का रेगुलेटर भी है। तो आरबीआई ने जो ऐसी व्यवस्था की बात कही है वो कही है फिनटेक कंपनियों के लिए, यानी जो अमेजॉन या फिर अन्य जो कंपनियां हैं जो वित्त व्यवस्था को देख रही हैं वे किसके अंतर्गत आती हैं, फिनटेक के अंतर्गत। अमेजॉन का कौन सा पोर्शन की हम बात कर रहे हैं, अमेजॉन फ्लिपकार्ट के जो पेमेंट वाला ऑप्शन है। तो फिनटेक कंपनियां क्या होती हैं इसको पहले हम समझें। यहां पर दो शब्दों का उपयोग किया गया है, फिन और टेक। यहाँ फिन का मतलब है फाइनेंशियल, टेक का मतलब है टेक्नोलॉजी, यानी ऐसी कंपनियां जो वित्तीय व्यवस्था के अंतर्गत ऐसे कार्यों से जुड़ी हुई हैं लेकिन तकनीक का उपयोग करके इस व्यवस्था को संचालित करती हैं, वे क्या कहलाती हैं? फिनटेक। तो ऐसी कंपनियां जैसे बीमा के क्षेत्र है, एसेट मैनेजमेंट के क्षेत्र हैं, पेमेंट के क्षेत्र हैं और अन्य कई तरह के जो ऐसे क्षेत्र हैं उनमें कार्य करती हैं। अब आपको दिख रहा होगा यहाँ पेमेंट के रूप में तो कार्य करती ही हैं, तो सवाल ये हो सकता है कि जब पेमेंट का कार्य इनको दिया गया है तो अब यहाँ पर समस्या कहाँ पर है। अभी हम उस पर भी आएंगे। पहले धीरे धीरे करके एक बार इसका स्ट्रक्चर समझते हुए चलते हैं, प्रमुख कीवर्ड्स को समझते हुए चलते हैं, फिर बात करेंगे उस समस्या पर जिस वजह से आरबीआई ने ऐसा एक सर्कुलर जारी किया। एक शब्द इससे जुड़ता है, जो व्यवस्था है उसका नाम है पीपीआईज, यानी प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स। ये बहुत कीवर्ड है, इसको ध्यान से समझिए कि जो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स हैं ये क्या होते हैं। ये ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो वस्तुओं और सेवाओं की खरीद, वित्तीय सेवाओं के संचालन या रेमिटेंस जैसी सुविधाओं को सक्षम करने की सुविधा देते हैं। यानी कि अगर किसी व्यक्ति को कुछ खरीदना है, किसी को पैसे भेजने हैं, एक सामान्य से उदाहरण से अगर हम समझे, मान लीजिए किसी व्यक्ति को अपने किसी दोस्त को पैसे भेजने हैं तो वो किस ऑप्शन का उपयोग करेंगे? या तो वे अपने बैंक अकाउंट से यूपीआई के माध्यम से पैसा भेज सकते हैं। एक दूसरी वैकल्पिक व्यवस्था बनाई गई थी पेमेंट सिस्टम की, ताकि एक वॉलेट का उपयोग करके वॉलेट के अंतर्गत जो कुछ पेमेंट है, पेमेंट अपने बैंक अकाउंट से वॉलेट में ट्रांसफ़र करके उसको फिल करके आप दूसरे व्यक्ति को पैसा भेज सकते हैं। ये एक व्यवस्था बनाई गई थी, ठीक। और देश में 35 से अधिक ऐसी गैर बैंकिंग जो कंपनियां हैं जो पीपीआई यानी इस व्यवस्था को संचालित कर रही हैं, ऐसा आरबीआई ने बताया है, ठीक है। तो पीपीआई जो व्यवस्था है यानी प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स, इस व्यवस्था के अंतर्गत बहुत सारी बातें आती हैं जिनको अभी हम देखेंगे। लेकिन एक शब्द और समझिए, यहाँ पर गैर बैंक की बात की जा रही है, गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों की बात नहीं है, एनबीएफसी अलग चीज है, इस बात को भी याद रखिए। यहाँ पर एक अलग तरह की फिनटेक कंपनियों की बात हो रही है जो बैंक्स और एनबीएफसी के सपोर्ट से ऐसी सुविधाओं को संचालित करते हैं। तो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स की जो हम बात करें इसके क्या क्या कार्य हैं। पहला तो ये कि पीपीआई जो लाइसेंस दिया गया था उसका प्रमुख उद्देश्य था भुगतान साधन के रूप में कार्य करना, ना कि क्रेडिट साधन के रूप में। अब यहां से उस समस्या को आप समझ पाएंगे जिसको आरबीआई ने इंडिकेट किया है। आरबीआई का कहना है कि जो व्यवस्था अब जो भी फिनटेक कंपनियां हैं वे संचालित कर रही हैं, वे एक सामान्य भुगतान की व्यवस्था से काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है। यानी आज के समय में अगर आप फ्लिपकार्ट का इस्तेमाल करते हैं, फ्लिपकार्ट में फ्लिपकार्ट पे लेटर जैसी सुविधाएं मौजूद हैं, जहां पर जो बड़ी बैंक्स हैं वे क्रेडिट कार्ड किस लिए देती हैं कि ताकि कोई व्यक्ति क्रेडिट कार्ड का उपयोग करके कोई सामान या फिर कोई उपभोक्ता वस्तु या सेवा ले सके और उसके बदले में भुगतान कर दे और एक निश्चित समय बाद उसका जो पैसा है उसमें इंटरेस्ट के साथ जो भी रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक ले उसके साथ में बैंक को वापस किया जाए। एक भुगतान सुविधा है, ठीक। लेकिन उस क्रेडिट की जो व्यवस्था है, अगर ऐसी कंपनियां अपने अंतर्गत छोटे छोटे भी क्रेडिट लिमिट्स दे करके ऐसी व्यवस्था को संचालित करती हैं तो इससे जो प्रभाव है कहीं ना कहीं बैंकिंग व्यवस्था पर पड़ रहा है। तो भारत में बाय नाउ पे लेटर जो उत्पाद की एक व्यवस्था है वो किस पर कार्य करती है? पीपीआई पर ही। और भारत में जो संपूर्ण फिनटेक है उसका इकोसिस्टम जो उधारी वाला है वो इसी व्यवस्था के अंतर्गत संचालित होता है कि wallets के अंतर्गत जो पैसे लिए गए या फिर रखे गए उसके आधार पर credit line दे दी गई और लोगों को एक व्यवस्था दी गई कि वे एक निश्चित सीमा तक उधार ले सके। अभी हम credit line को भी समझेंगे। तो पीपीआई को भारत में विनियमित संस्थाओं द्वारा जो नकद है बैंक के खाते में, डेबिट कार्ड्स हैं, क्रेडिट कार्ड्स हैं, इनके जरिए रिचार्ज किया जा सकता है। सामान्य सी बात में समझें तो जो मोबाइल wallets हैं उनको आप कैसे रिचार्ज करते हैं? अपने किसी बैंक अकाउंट से लिंक करके। तो वही पूरी व्यवस्था यहाँ पर दी गई है। अब कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हो सकते हैं? जैसे पहला तो है गैर बैंकिंग प्रीपेड वॉलेट, यानी आपने वॉलेट में पैसा डाला और किसी व्यक्ति को पेमेंट कर दी। अगले प्रीपेड कार्ड्स, कार्ड्स का उपयोग करके। इसके अलावा फिनटेक द्वारा संचालित क्रेडिट कार्ड का उपयोग करके, जी हाँ, क्रेडिट कार्ड जैसी व्यवस्था भी ये संचालित करते हैं एनबीएफसीज और बैंकिंग की मदद से। बैंकिंग सुविधा देने वाले जो भी छोटे बैंक हैं, जैसे आरबीएल बैंक हो, बैंक हो सकता है, इंडसइंड बैंक हो सकता है, बहुत सारे नाम हैं। इसके अलावा बाय नाउ पे लेटर जो वॉलेट की बात है उसमें credit line की सुविधा दी जाती है और ये लोग देते हैं। credit line क्या है अगर पारिभाषिक रूप से समझें तो एक तरह की पूर्व निर्धारित उधार सीमा है। आपको पैसा उधार लेना है, आपको कोई शॉपिंग करनी है, आपको जूते मंगाने हैं, मान लीजिए आप फ्लिपकार्ट पर जाएंगे, आपने शूज़ का ऑर्डर लगाया और पेमेंट करने के लिए कौन सा ऑप्शन चुन लिया? पे लेटर, और आपने पेमेंट कर दी। एक खास तिथि पर, एक निश्चित तिथि पर उसका बिल जनरेट होगा और उस तिथि के आधार पर आप उसकी पेमेंट कर देंगे, यानी बाद में पैसा दे देंगे। ये व्यवस्था अमूमन रूप से शुरू किस तरह से की गई थी? क्रेडिट कार्ड्स के माध्यम से। लेकिन अब इस व्यवस्था का उपयोग कर रही हैं ये कंपनियां, यानी किसी व्यक्ति या व्यवसाय को आवश्यकता के मुताबिक किसी भी समय क्रेडिट तक पहुंचने की अनुमति देती है और एक मुश्त ऋण के मुकाबले लचीले ऋण की तरह होती है। अभी हम एक सामान्य क्रेडिट credit line की बात कर रहे हैं, यानी कि मान लीजिए किसी व्यक्ति को पचास हज़ार तक का क्रेडिट credit line दे दी गई। अब उसमें ज़रूरी नहीं है कि उस व्यक्ति को एक बार में पचास हज़ार रुपये ही लेने हैं। हो सकता है वो दस हज़ार रुपये की शॉपिंग करना चाह रहा हो, दस हज़ार रुपये की शॉपिंग करके दस हज़ार का यूज़ कर लेगा, बाकी की लिमिट उसकी चालीस हज़ार की बची रहेगी। अगली बार इसमें से और वो कुछ यूज़ कर सकता है, मान ली पाँच हज़ार और यूज़ कर लिया, फिर उसके पास पैंतीस हज़ार के आसपास बची है। तो एक पूरी व्यवस्था है credit line का उपयोग करते हुए, लेकिन एक लिमिट निश्चित होगी जिसके अंतर्गत ही आप इसका उपयोग कर पाएंगे। ठीक, तो कौन-कौन सी कंपनियां हैं, कई सारे उदाहरण हो सकते हैं, कुछ इतने प्रमुख हैं जो डेली बेसिस पर उनके नाम आपके सामने रहते हैं। अमेजॉन है, फ्लिपकार्ट है, पेटीएम है, ठीक। इसके अलावा कुछ कार्ड्स वाली कंपनियां भी हैं, lazy card, UNI credit card, one credit card, simple, PhonePe, Bajaj Finserv, Ola. तो बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जो अब ऐसी सुविधाएं देने लगी हैं और ये कंपनियां हैं फिनटेक। ठीक, तो कारण क्या है ऐसा करने के आरबीआई के? अगर सवाल में ऐसा पूछा जाए कि वे दो कारण बता दीजिए कि जिसकी वजह से आरबीआई ने ऐसा कदम उठाया है, तो पहला कारण यही है कि क्रेडिट उत्पादों के बाजार में एक तरह से घुसपैठ जैसा मामला दिख रहा है। यानी ये जो सुविधा जिस कारण से दी गई थी उस कारण से कहीं आगे बढ़ करके आज के समय में ऐसी सुविधाएं अपने उपभोक्ताओं को ये कंपनियां दे रही हैं, ठीक है, उसका लाभ कमा रही हैं। इसके अलावा उपभोक्ताओं की सुरक्षा का मामला भी यहाँ पर आरबीआई ने नोटिस किया है कि यदि कोई भी ऐसी खामी या फिर कोई भी त्रुटि आती है तो उपभोक्ता किस तरह से इसकी शिकायत कर सकेंगे। इसके अलावा एक नियामक ढांचा बनाने की भी आरबीआई ने बात कही है। ठीक है, इसका प्रभाव क्या है? इसका प्रभाव समझने के लिए एक बार फिनटेक कंपनियों की भारत में क्या मौजूदगी है उसको समझना जरूरी है। तो भारत में, भारत दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ते फिनटेक बाजारों में से एक है और भारत में लगभग 6,636 फिनटेक स्टार्टअप मौजूद हैं, जिसमें 2021 में भारतीय फिनटेक उद्योग का बाजार आकार यानी मार्केट साइज कितना था, 31 बिलियन डॉलर के आसपास, जो कि 2025 तक ऐसा अनुमान लगाया गया है कि 150 बिलियन डॉलर तक हो सकता है। तो एक बहुत बड़ा मार्केट है यहाँ पर भारत के अंतर्गत फिनटेक कंपनियों का। तो ऐसे में अगर कोई भी अनियमितता होती है तो ये आरबीआई का कर्तव्य होगा कि वो ऐसी अनियमितता को नोटिस करे या फिर उसके घटित होने से पहले, चूंकि आरबीआई एक रेगुलेटर है, आप सभी जानते हैं, और एक ऐसे समय में जब एक बड़ी व्यवस्था इस व्यापार के अंतर्गत आ गई है तो उस पर निगाह रखना आरबीआई का काम होगा, जिसकी वजह से आरबीआई ने ऐसा एक सर्कुलर जारी किया है। ठीक है, तो एक सवाल हम यहाँ पर नोट करते हैं जिसका आप आंसर फ्रेम करने का अभ्यास कर सकते हैं और इसमें थोड़ा सा और जिक्र भी कर लेंगे। तो वित्त बाजार में बढ़ते फिनटेक कंपनियों के कदम पारंपरिक बैंकिंग और credit line व्यवस्था को नुकसान पहुंचा सकते हैं। आरबीआई द्वारा जारी हालिया दिशा निर्देशों को ध्यान में रखते हुए चर्चा कीजिए। तो इसमें कौन-कौन सी प्रमुख बातें हैं? वित्त बाजार में बढ़ते फिनटेक कंपनियों के कदम पारंपरिक बैंकिंग की जो व्यवस्था है, जो क्रेडिट कार्ड देने की व्यवस्था है, उसको एक तरह से credit line व्यवस्था को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो आरबीआई ने अभी जो सर्कुलर जारी किया है उसमें आरबीआई ने जो कारण बताए हैं, कुछ कारणों का हमने यहाँ पर जिक्र किया है, उनको बताते हुए आप इस उत्तर को पूरा कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर दो कारण आप प्रमुख रूप से चर्चा कर सकते हैं कि पहली बात तो ये है कि आरबीआई को यह इस बात का डर है एक बहुत बड़े वित्तीय बाजार में इन कंपनियों की घुसपैठ होती दिख रही है, और दूसरा कि इससे उपभोक्ताओं पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि भारत इस समय एक बहुत बड़े मार्केट के रूप में उभरता जा रहा है। ऐसे में ये सही समय होगा जब आरबीआई इस तरह का एक नियामकीय ढांचा लेकर के आए। इस तरह से आप इस उत्तर को पूरा कर सकते हैं। तो आज के सेशन को इसी के साथ समाप्त करते हैं। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में कुछ अन्य बहुत महत्वपूर्ण विषय के साथ जिस पर हमारा फोकस रहेगा। तब तक पढ़ते रहिए। शुक्रिया।